हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू माई चैनल नजरानास किचन आज मैं आपके साथ मटन कोर्मे की रेसिपी शेयर करने वाले हैं आज हम इसे कुकर में बनाएंगे कुकर में ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है और ये देखने में भी कितनी बढ़िया और मज़ेदार लग रही है आप इस रेसिपी को घर में जरूर ट्राइ करें ये आपको बहुत पसंद आएगी और ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्ट्राइब करें साथी पैल आइकन को भी चरूर दबाएं चलिए फिर मटन कोर्मा बनाना शुरू करते हैं मटन कोर्मा बनाने के लिए हमें यहां पे जिन दिन चीजों की जुरूत पड़ेगी वह सब हमने यहां पे ले ली है यह हमने यहां पे 700 ग्राम मटन लिया है और इसको हमने अच्छे तरह से धूलिया है यह हमने तीन मीडियम साइज प्याज को फ्राई करके रख लिया है और यह पीसे हुए मसालों में हमने आधा बड़ा चमच नमक एक बड़ा चमच दिनिया पाउडर आधा चमच हल्दी पाउडर और एक चमच लाल मिर्च पाउडर ले लिया है और यह आधा चमच गरम मसाला पाउडर दो बड़े चमच अधरक लहसून का पेस्ट और 300 ग्राम दही और यह मैंने साबुत गरम मसाले लिये हैं इसमें मैंने चार हरी इलाइची, एक बड़ी इलाइची, छे लॉंग, एक छोड़ा चमच जीरा, आधा छोड़ा चमच काली मिर्च, चार टुकरे दालचीनी के और दो तेज पत्ता ले लिया है अब हम यहाँ पे कुकर ले लेंगे और इसके अंदर एक चुथाई कप तेल डालेंगे यह वही तेल है जिसमें हमने प्यास को फ्राइग किया था जब तेल गरम हो जाए तो हम इसके अंदर यह साबुत गरम मसाला डाल देंगे और जब मसाले हमारे चिटक जाए तो हम इसके अंदर ये मटन डाल देंगे मटन को हम एक बार चला लेंगे अब हम इसके अंदर दो बड़े चम्मत भड़के अद्रक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और ये पीसे हुए मसालो को भी हम इसके अंदर डाल देंगे अब इन सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम इसके अंदर एक कप पानी डालेंगे पानी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम कुकर का ढखन लगा के इसमें दो सीटी लगा लेंगे अब हम ये दही और प्याज को पीस लेंगे दही और प्याज को पीश के हमने ये देखिए इस तरीके का पेस्ट बना लिया है ये देखिए कुकर में दो सीटी लग चुकी है और इसकी सीटी हमने पूरी तरह से निकलने दी है अब हम कुकर का धकन खोलेंगे अब हम इसके अंदर दही और प्याज का पेस्ट डाल देंगे अब हम आज को तेज कर लेंगे और तेज आज पर इसे अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि इसका साथ तेल छूटने ना लगे ये देखिए मटर हमारा अच्छी तरह से भून गया है अब हम इसके अंदर लख्ण 1.5 कप पानी डालेंगे अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हम इसके अंदर एक चोथाई छोड़ा चमच केवडे का अर्क डालेंगे और इसके साथ हम इसके अंदर गरम मसारा भी डाल देंगे अब इसे हम अच्छे तरह से मिला लेंगे अब हम इसका धकन लगा लेंगे और इसमें पूरी एक सीटी लगाएंगे ये देखें फुकर में एक सीटी लग चुकी है और सीटी भी हमने पूरी तरह से निकलने दी है अब हम इसका धकन खोलेंगे तो यह देखिए बनके तयार है हमारा कुकर में मज़िदार मटन कोर्मा चलिए अब इसे डिशाउट कर लेते हैं मटन कोर्मी की रेसिपी आप फिर में जबन क्राय करें या आपको पुमत पसंद आएगी अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रिस से सब्सक्राइब करें फिर मुलाकात होगी एक और नई रेसिपी के साथ नजराना असके जब में तब तक के लिए अल्ला हाफिज